दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Usha Ki Kiran में। आज हम बात करेंगे Mahindra Bolero 1.3T extra long FB के बारे में, जिसको कंपनी ने अपने BS6 engine के साथ में और BS6 features के साथ में इसको लॉन्च किया है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा कि इस नई गाड़ी के साथ में आपको क्या पावर, क्या फीचर्स और क्या माइलेज मिलेगा, साथ ही इस गाड़ी की On Road Price आपको क्या हो सकती है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक एंड शेयर अवश्य करिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले बताना चाहता हूं कि इस गाड़ी की लंबाई चौड़ाई के अंदर कोई खासे बदलाव यहां पर नहीं हुए हैं। अगर आप इस गाड़ी को दूर से देखते हैं तो आप पहचान नहीं सकते कि ये BS4 है या BS6 है। बस आपको BS6 की एक स्टिकर बैजिंग इसके फ्रंट ग्लास के ऊपर दिखाई देती है, जिससे कि आपको पता चलेगा कि भाई ये जो गाड़ी है BS6 है। दोस्तों आपको Bolero FB pickup की जो स्टिकर बैजिंग है, एक्स्ट्रा लॉन्ग है, 1.3 है, इस तरह की जो दोनों साइड में बैजिंग पहले आया करती थी वही सेम टू सेम आपको यहाँ पर अभी भी दिखाई देंगी। सामने की साइड में अगर हम इसके हेडलैम्प्स की बात करें दोस्तों तो हेलोजन बल्ब के साथ में इसकी काफ़ी पावरफुल हेडलाइट्स अभी भी आपको सेम दिखाई देंगी, वैसी की वैसी ही जो पहले आया करती थी। दोस्तों इस गाड़ी का जो ग्रॉस व्हीकल वेट है वो 3245 केजी के आसपास का है और इस गाड़ी के अंदर दोस्तों आप 1300 केजी तक का माल आसानी से लेकर के जा सकते हैं। ये गाड़ी दो वेरिएंट में आती है, 1300 केजी की पेलोड कैपेसिटी के साथ में और दूसरा 1500 केजी की कैपेसिटी के साथ में। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इसके नए इंजन के बारे में आपको बताना चाहेंगे। यहाँ पर आपको महिंद्रा का M two D I C R four cylinder inline pump के साथ में आने वाला इंजन मिलेगा, जो कि 2523 सीसी के आसपास डिस्प्लेसमेंट करेगा। साथ ही दोस्तों ये जो 2.5 litre direct injection BS6 technology वाला इंजन है, इसके अंदर आपको टर्बो चार्जर जैसी सुविधा भी मिलेगी, जिससे कि आपकी गाड़ी का जो पिकअप है, परफॉर्मेंस है, वो काफ़ी बेहतर हो जाता है। दोस्तों बात करें अगर इसके माइलेज की, तो इस नई गाड़ी से आपको माइलेज मिल सकेगा 14.5 किलोमीटर प्रति लीटर डीजल के हिसाब से। नई गाड़ी के अंदर दोस्तों यहाँ पर साइलेंसर के अंदर कुछ कैटालिटिक कन्वर्टर वगैरह, कुछ सेंसर वगैरह लगाए गए हैं, जिससे कि हमारी गाड़ी जो है वो BS6 के जो पॉल्यूशन के जो मानक हैं उनको मीट कर पाती है और हमारी गाड़ी प्रदूषण रहित यहाँ पर हो जाती है। इस गाड़ी के अंदर वैसे देखा जाए दोस्तों तो आपको एड ब्लू वगैरह डालने की कोई अलग से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये तो था दोस्तों इस इंजन का स्पेसिफिकेशन। इस इंजन से आपको 75 एचपी का पावर मिलेगा 3200 आरपीएम के आसपास और 200 न्यूटन मीटर का बेहतरीन टॉर्क मिलेगा 1400 से लेकर के 2200 आरपीएम के आसपास। सामने की साइड में दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है suspension rigid leaf spring suspension with hydraulic telescopic double acting shock absorber के साथ में। सात पट्टे का आपको सस्पेंशन आगे मिलेगा। साथ ही यहाँ पर आपको एंटी रोल बार जैसी सुविधा भी मिल जाती है, जो कि आपकी ड्राइविंग कंफर्ट को काफ़ी ईजी कर देती है। पीछे की अगर सस्पेंशन की बात करें तो सेम सस्पेंशन आपको पीछे मिलेगा, लेकिन पीछे की साइड में आपको 9 पट्टे वाला यानी कि 9 पट्टे वाला सस्पेंशन पीछे मिलेगा, यानी कि 2 पट्टे और बढ़ जाते हैं क्योंकि पीछे की साइड में आपका लोड बॉडी आ जाता है। दोस्तों लोड बॉडी की अगर बात करें तो इसकी लंबाई मिलेगी आपको 8.4 फीट और चौड़ाई मिलेगी 5.5 फीट। और इस गाड़ी की जो लोड बॉडी है दोस्तों, आप इस गाड़ी को केबिन विद चेसिस भी अगर लेना चाहते हैं तो वो भी आपके पास में ऑप्शन अवेलेबल होता है।
दोस्तों इस गाड़ी के अगर On Road Price के बारे में इंदौर में मैं बताऊं तो आठ लाख छियानवे हज़ार रुपये के आसपास इंदौर में ये गाड़ी आपको अवेलेबल होगी। नई गाड़ी के साथ में दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ नए फीचर्स देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि अभी आपको पीछे की साइड में रिवर्स पार्किंग सेंसर लगे हुए मिलेंगे, जिससे कि अब आपकी जो गाड़ी है पीछे बैक करना आपको काफ़ी आसान हो जाता है। ये बी एस सिक्स की जो सेफ्टी नॉर्म्स है उनका ख्याल रखते हुए कंपनी ने इस सुविधा को यहाँ पर दिया है। तो दोस्तों काफ़ी मजबूत चेसिस के ऊपर इसको बनाया गया है। इस गाड़ी के अंदर आप काफ़ी सारा माल यानी कि तेरह सौ के जी तक का तो लेके जा ही सकते हैं, साथ ही आप अगर और एक्स्ट्रा भी लेके जाना चाहते हैं तो वो भी आप लेके जा सकते हैं। सत्तावन लीटर का यहाँ पर आपको डीजल टैंक मिलेगा। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर चार टायर गाड़ी के अंदर मिलेंगे जिनकी साइज होगी पंद्रह इंची के आसपास और बारह प्लाई रेटिंग वाले आपको ये टायर मिल जाएंगे। एक टायर आपको पीछे की साइड में स्पेयर व्हील के रूप में मिल जाता है। तो दोस्तों इस गाड़ी के अंदर ब्रेकिंग की बात करें तो सामने के टायर में जो है यानी कि सामने की साइड में आपको मिलेंगे डिस्क ब्रेक और पीछे मिलेंगे आपको drum brake. L C R B technology वाले ब्रेकिंग्स मिलते हैं इसके अंदर, जिससे कि आपकी जो गाड़ी है लोड बॉडी के साथ में अगर आप काफ़ी सारा लोड भी लेके जा रहे हैं तो आपकी गाड़ी की जो है ब्रेकिंग काफ़ी अच्छी यहाँ पर आपको मिल जाती है। दोस्तों इस गाड़ी के अंदर five speed fully synchromesh gear box का इस्तेमाल किया गया है और साथ ही इसके अंदर आपको जो क्लच प्लेट मिलता है वो single plate dry friction type आपको यहाँ पर क्लच प्लेट मिलेगा। तो दोस्तों ये तो थे बाहर के आयाम और इसके वजन और इसके स्पेसिफिकेशन। अब हम केबिन के अंदर की बात करते हैं। केबिन के अंदर अगर देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर आपको कोई खासा बदलाव देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि बी एस फोर गाड़ी के अंदर जो केबिन मिला करती थी वही इंटीरियर आपको यहाँ पर पूरा का पूरा देखने के लिए मिल जाता है। हाँ, इसकी जो सीट है इनकी थोड़ी सी चौड़ाई ज़रूर बढ़ा दी गई है, जिससे कि इसका जो थाई सपोर्ट है और सिटिंग कंफर्ट है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। हेडरेस्ट वगैरह मिल जाते हैं आपको सीट्स के ऊपर और केबिन के अंदर आपको लाइट है, सनवाइजर है, एक कांच है आपका चेहरा देखने के लिए और पीछे का पीछे का जो है ट्रैफिक देखने के लिए वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलती हैं। काफ़ी सारा लेग स्पेस मिल जाता है गाड़ी के अंदर और ये जो गाड़ी है दोस्तों इसके अंदर आपको पावर स्टीयरिंग यहाँ पर मिल जाएगा। बात करें दोस्तों इसके एम I D की, तो एम I D में भी आपको कोई चेंजेस नहीं मिलेगा देखने के लिए। जो बी एस फोर में आया करता था वैसा ही एम I D आपको यहाँ पर भी अभी दिखाई दे जाएगा। और छोटा सा गियर शिफ्ट लीवर मिलेगा दोस्तों, जिसके ऊपर आपको जो टॉप है वो सिल्वर फिनिश के साथ में आएगा, जो इसके लुक को थोड़ा सा और अच्छा कर देता है। तो दोस्तों सामने का जो डैशबोर्ड है वो पहले की तरह का ही है, यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं हुए हैं गाड़ी के अंदर। ओवरऑल गाड़ी के अंदर जो चेंज हुआ है मेनली वो इंजन के अंदर हुआ है। सीटें काफ़ी अच्छी मिलती हैं, अच्छे मटेरियल के साथ में इनको बनाया गया है। आपको हेडरेस्ट वगैरह यहाँ पर मिल जाता है। दूसरा दोस्तों महिंद्रा ने अपने तमाम सारे व्हीकल्स को ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है, जिनके रिव्यू मैं काफ़ी सारे बना चुका हूँ। उनको अगर आप देखना चाहते हैं तो उनके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो एक बार जाकर के आप डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर हो सकता है आपके काम का कोई लिंक मिल जाए। दूसरा दोस्तों इन गाड़ियों के अंदर आपको यहाँ पर मोबाइल चार्जिंग है, ग्लोव बॉक्स है, इस तरह की सुविधा मिलती है, सीट बेल्ट वगैरह मिल जाती है और काफ़ी सारी जगह मिलती हैं, मतलब कि आपके काम की जगह, यूटिलिटी स्पेस जिसको कह सकते हैं।
तो दोस्तों यही था इस गाड़ी Mahindra Bolero 1.3 T का अंदर का इंटीरियर और इस गाड़ी के बाकी अदर फीचर्स और स्पेसिफिकेशन। यहाँ पर आप म्यूजिक सिस्टम वगैरह भी लगाना चाहते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का ये डिटेल रिव्यू आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक एंड शेयर अवश्य करिएगा और पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए इतना, फिर मिलूंगा। जय हिंद, जय भारत।